आप सुन रहे हैं सुनो किताब।
हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम आदित्य है और आप मेरे ऑडियो लेक्चर्स में क्लास ट्वेल्थ कक्षा बारहवीं में जो भी कॉन्सेप्ट्स यूज होते हैं economics को समझने के लिए या फिर हम अपनी अर्थव्यवस्था को समझने के लिए जो भी कॉन्सेप्ट्स यूज करते हैं, जो भी टॉपिक जरूरी हैं, वो हम कवर करेंगे। इस ऑडियो लेक्चर में हम समझेंगे, बेसिक से शुरू करेंगे और हमारा इस ऑडियो लेक्चर का जो मुद्दा होगा, जो टॉपिक होगा, वो ये होगा कि जो हमारे मार्केट में उपभोक्ता होते हैं, कंज्यूमर्स होते हैं। अब कंज्यूमर्स कौन होते हैं? मैं, आप और बाकी सब लोग। तो हम लोग जब मार्केट में जाते हैं तो हम एक तरीके से व्यवहार करते हैं, हमारे कुछ बेसिस होते हैं, हम उसके बेसिक बेसिस पे व्यवहार करते हैं। तो वो जो बेसिस है उसको समझने की कोशिश करेंगे इस ऑडियो लेक्चर में। और उस टॉपिक का नाम है, वो जो बेसिस है वो है उपयोगिता, जिसको अंग्रेजी में यूटिलिटी भी बोलते हैं। यूटिलिटी एक ऐसी चीज है जिसके बेसिस पे लोग चीजें मांग करते हैं और मार्केट में व्यवहार करते हैं। हम समझेंगे उपयोगिता यानी यूटिलिटी क्या है और इसको कैसे नाप सकते हैं और इससे रिलेटेड और क्या-क्या थ्योरीज या फिर कॉन्सेप्ट्स जुड़े हुए हैं। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो एक उपभोक्ता होता है वो जब मार्केट में जाता है तो वो मांग किस बेसिस पे करता है। तो इसके दो कारण होते हैं। सबसे पहला होता है कि उसकी आय कितनी है और दूसरा होता है कि उसे ज्यादा से ज्यादा जो है संतोष मिले, अधिकतम संतोष मिले, यानी कि वो अपने पैसों को, अपनी जो इनकम है, आय है, उसको ऐसे खर्च करे कि उसको ज्यादा से ज्यादा संतोष मिले। अब आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि धीरे-धीरे कि ये जो संतोष है, ये जो आय है, उसको कैसे यूज करके हम समझ सकते हैं कि एक उपभोक्ता मार्केट में कैसे व्यवहार करेगा। तो हम सबसे पहले आय और जो संतोष है दोनों को अलग-अलग करके समझेंगे, फिर दोनों को मिला के समझेंगे। तो उपयोगिता यानी कि यूटिलिटी को पहले समझते हैं। एक उपभोक्ता किसी वस्तु के लिए अपनी मांग का अनुमान उस उपयोगिता अथवा संतोष के आधार पर लगाता है जो वह उससे प्राप्त करता है। यानी कि मैं अगर कुछ खरीद रही हूँ तो मैं सोचूंगी कि अच्छा, इसका प्राइस जो है इतना है और इससे मुझे संतोष इतना मिल रहा है।
तो क्या मैं इसको खरीदूं या ना खरीदूं, या खरीदूं भी तो कितने क्वांटिटी में खरीदूं? उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कल को मैं जाती हूँ बाजार में और मुझे खरीदने का मन है कि मैं टी शर्ट खरीदूं। अब मैंने एक टी शर्ट देखी, वो मुझे पसंद आ गई, पर उसका प्राइस है पचास रुपए और मुझे लग रहा है कि ये पचास रुपए के हिसाब से ज्यादा मांग रहा है, मुझे उस टी शर्ट से उतना संतोष नहीं मिलेगा पचास रुपए के बराबर का। तो मैं सोचूँगी कि पच्चीस रुपए में ये टी शर्ट जो है सही होगी, मतलब मुझे पच्चीस रुपए का संतोष सही मिलेगा, पचास रुपए मैं ज्यादा दे रही हूँ। तो ये इस सोच पे, ये हर व्यक्ति पे डिपेंड करता है कि उसको उस चीज से, उसके प्राइस पे, उसके दाम पे कितनी उपयोगिता यानी कि संतोष मिलेगा। अगर मेरे को उस प्राइस के हिसाब से संतोष मिल रहा है तो मैं खरीदूँगी, या फिर उस प्राइस से ज्यादा का संतोष भी मिलेगा तो भी मैं खरीदूँगी, परंतु अगर संतोष कम है और प्राइस ज्यादा है तो मैं नहीं खरीदूँगी। साथ में वस्तु की जितनी ज्यादा आवश्यकता होती है अथवा उसको प्राप्त करने की जितनी ज्यादा इच्छा होती है, उस वस्तु से उतनी ही अधिक उपयोगिता प्राप्त होती है। यानी कि एक उदाहरण ले लेते हैं कि एक चॉकलेट है, तो उस चॉकलेट की उपयोगिता यानी यूटिलिटी, संतोष जो है उस व्यक्ति को ज्यादा मिलेगी जिसको चॉकलेट पसंद है, उसके मुकाबले जिसको चॉकलेट नहीं पसंद है। यानी कि अगर मुझे चॉकलेट पसंद है और मेरे को कोई बोल रहा है कि ये चॉकलेट खरीद लो इतने रुपए में, तो मुझे उतने ही रुपए में उस चॉकलेट से ज्यादा उपयोगिता यानी संतोष मिलेगा, जबकि जिस व्यक्ति को चॉकलेट नहीं पसंद है उसे कम संतोष मिलेगा। तो ये हर व्यक्ति पे डिपेंड करता है कि उसको उस चीज से कितनी उपयोगिता मिलेगी। पहला डिपेंड करता है कि उसको उसकी क्या कितनी जरूरत है, दूसरा इस पर डिपेंड करता है कि उसे वो चीज पसंद है कि नहीं, और तीसरा प्राइस पर भी। अब इसमें एक और चीज गौर फरमाने की है कि मान लीजिए कि जो हीटर है, रूम हीटर होता है, उसकी उपयोगिता आप देखते हैं कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग लोगों के लिए कैसे अलग होगी। जहाँ पे ठंडी जगह होगी वहाँ पे रूम हीटर की जो उपयोगिता है, पहले तो उपयोगिता यानी कि यूज, उससे कितना यूज करके फायदा मिल रहा है, दूसरा उससे संतोष मिल रहा है, ये दोनों चीजें कहाँ पे ज्यादा होंगी रूम हीटर की? जहाँ पे ठंड होगी, ना कि वहाँ पे जहाँ पे गर्मी होगी, है ना। जहाँ पे गर्मी होगी वहाँ पे रूम हीटर की ज्यादा उपयोगिता क्यों होगी? इसीलिए जगह जगह पे हर तरीके से चीजों की उपयोगिता व्यक्ति पे डिपेंड करती है, जगहों पे डिपेंड करती है और भी कई चीजों पे। अब ये तो हो गया उपयोगिता की उपयोगिता होती क्या है कि एक चीज से आपको कितना जो है यूज करने के लिए संतोष मिल रहा है, यानी कि आप अगर उसको यूज कर रहे हैं तो आपको कितना संतोष मिल रहा है।
तो ये तो हमने समझ लिया कि हाँ ठीक है कि आ, मैंने टी शर्ट खरीदा, चॉकलेट खरीदा, हीटर खरीदा तो मुझे इससे उपयोगिता मिलेगी, मैं इसको यूज़ करूँगी और मुझे संतोष मिलेगा। पर अब ये समझने की बात है, जब हम अर्थव्यवस्था को समझते हैं, अर्थव्यवस्था में घुसते हैं, तो फिर हर व्यक्ति की उपयोगिता को हम नापेंगे कैसे जिससे हमें जो आगे गणना है उसमें मदद मिले। तो इसको समझने के लिए दो तरीके होते हैं कि आप किसी भी व्यक्ति के जो उप, उपयोगिता है जिस चीज़ से उसे मिल रही है उसको कैसे नापते हैं। तो वो जो दो तरीके हैं वो अभी हम आगे समझते हैं। तो सबसे पहला जो तरीका होता है वो है गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण, यानी कि अंग्रेज़ी में कार्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस। मतलब कि ये कहता है, गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण कहता है कि आप किसी भी चीज़ की जो उपयोगिता है उसको आप संख्या के द्वारा बता सकते हैं। कि मान लीजिए एक कमीज से प्राप्त उपयोगिता को नापा जा सकता है और कहें कि यह कमीज मुझे 50 इकाई उपयोगिता प्रदान करती है। यानी कि मान लीजिए मैंने एक कमीज खरीदी और मैं कहती हूँ कि ये मुझे 50 यूनिट यानी 50 इकाई की उपयोगिता यानी यूटिलिटी दे रहा है। तो ये जो सोच है या, या ये जो विश्लेषण है कि हम कहते हैं कि हम किसी भी चीज़ की जो उपयोगिता है उसको हम नंबर से, संख्या से बता सकते हैं, उसको कहते हैं गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण। अब इसको और समझने के लिए हम दो महत्वपूर्ण मापों को समझेंगे। तो जो पहला माप है वो है उपयोगिता के उपाय में कुल उपयोगिता। कुल उपयोगिता यानी टोटल यूटिलिटी। अब टोटल यूटिलिटी क्या होती है? एक वस्तु की एक निश्चित मात्रा से प्राप्त उपयोगिता का योग है जो किसी वस्तु की दी गई मात्रा को उपयोग करने से प्राप्त होती है। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए एक वस्तु है x, x एक वस्तु है, ठीक है। अब मैंने x जो है, x की n नंबर यानी कि n नंबर की चीज़ें यूज़ की। अब x को मैं इसको और सरल बनाने के लिए मान लीजिए x जो है वो है रोटी, ठीक है, और मैंने तीन रोटियाँ खाई, n जो है three, n equals to three, x is equals to रोटी, तो मैंने तीन रोटियाँ खाई और मुझे हर रोटी से कुछ उपयोगिता मिली, कुछ संतोष मिला।
अब अगर मुझे कुल उपयोगिता जानना है कि मुझे तीनों रोटियों से कितनी उपयोगिता यानी यूटिलिटी मिली, टोटल यूटिलिटी क्या है मेरी, तो वो बराबर होगी हर रोटी से मिली उपयोगिता को जोड़ के जो आएगा। मान लीजिए पहली रोटी से मुझे 10 यूटिलिटी मिली, दूसरे से मुझे मिली 9 और तीसरे से मिली 8, तो जो कुल उपयोगिता होगी, टोटल यूटिलिटी होगी, वो कितनी होगी? 10 प्लस 9 प्लस 8, यानी कि बराबर हो जाएगी आपके 27 यूटिलिटी के। तो ये हो गया कुल उपयोगिता, टोटल यूटिलिटी। उसके बाद आता है सीमांत उपयोगिता। अब सीमांत उपयोगिता क्या होता है समझते हैं। इसको अंग्रेजी में मार्जिनल यूटिलिटी, मार्जिनल यानी हर एक यूटिलिटी। अब इसको अच्छे से समझते हैं कि सीमांत उपयोगिता कुल उपयोगिता में वह परिवर्तन है जो कुछ की एक अतिरिक्त इकाई के उपभोग से होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए 4 केलों से हमें 28 इकाई कुल उपयोगिता प्राप्त होती है और 5 किलो से कुल उपयोगिता 30 इकाई मिलती है। स्पष्ट है कि पांचवें केले से उपभोग से कुल कुल उपयोगिता 2 इकाई बढ़ गई, 20 इकाइयां माइनस 28 इकाइयां, इसलिए पांचवें केले की सीमांत उपयोगिता 2 इकाई है। तो इसका अर्थ क्या हुआ, मार्जिनल यूटिलिटी सीमांत उपयोगिता क्या है? तो यहाँ पे पहले उदाहरण देखते हैं, इससे आपको ज्यादा बेहतर तरीके से समझ आएगा। तो मान लीजिए आपने 4 केले खाए और आपसे आपको उससे 28 इकाई की कुल उपयोगिता, भी हमने पीछे पढ़ा कि कुल उपयोगिता क्या होती है। चारों केलों से जो आपको उपयोगिता मिली उसको जोड़ के आपको 28 इकाई की उपयोगिता मिली। फिर आपने एक और केला खाया तो आपका जो कुल उपयोगिता थी वो 30 इकाई हो गई। तो यहाँ पे अब आपको पता करना है कि जो आपने पांचवा केला खाया, पहले 4 खा रखे थे, अब पांचवा जो खाया उससे आपको कितनी उपयोगिता मिली उस एक एक्स्ट्रा केले से। तो आप क्या करेंगे, जो 5 किलो की उपयोगिता है उसमें से पिछले 4 किलो की उपयोगिता माइनस कर देंगे, 30 इकाइयां माइनस 28 इकाइयां, तो अभी आपके पास आ जाएगा 2। तो यानी कि जो आपने पांचवा केला खाया उससे आपको 2 इकाई की एक्स्ट्रा जो उपयोगिता है वो मिली, अतिरिक्त उपयोगिता मिली। अब एक ना फॉर्मूला होता है कि अगर आपको मार्जिनल यूटिलिटी यानी कि सीमांत उपयोगिता पता करना है कि कितनी है, एन नंबर पे, यानी कि एनथ नंबर का आपने अगर कोई चीज़ खरीदा है, मान लीजिए एक्स गुड है और उसको आपने एनथ नंबर पे फिर से लिया तो आपको जाना है कि उस एक्स्ट्रा एन के लिए, यानी एक और एक्स्ट्रा ऐड होने पे आपको कितना जो है एक्स्ट्रा नया उपयोगिता मिला तो आप क्या करते हैं कि आप T U N minus T U N minus one कर देंगे, यानी कि जो टोटल नंबर यानी जितने भी आपने कुल उस चीज़ की मात्रा का उपभोग किया है, उसमें से एक माइनस, यानी कि अगर आपने चार केले खाए हैं और आपको चौथे केले का जो उपयोगिता है पता करना है तो आप तीन केलों का जो टोटल है उसे माइनस कर देंगे चार किलो से। तो आपको चौथे केले की जो उपयोगिता है, जो मार्जिनल यूटिलिटी है, वो पता चल जाएगी। अब हम दूसरा फॉर्मूला भी समझते हैं। एक और फॉर्मूला है, वो है टोटल यूटिलिटी, कुल उपयोगिता के लिए वो यूज़ होता है। अब उसका फॉर्मूला ये है कि आप टोटल यूटिलिटी यानी कि कुल उपयोगिता को कैसे नाप सकते हैं। आप क्या करेंगे, मान लीजिए आपने चार केले खाए हैं तो आपको अब पता करना है कि आपको कुल उपयोगिता कितनी मिली तो आप क्या करेंगे, हर केले से मिली हुई उपयोगिता को जोड़ देंगे, यानी कि मार्जिनल यूटिलिटी पहले का, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का, सबका जोड़ देंगे, फिर आपको मिल जाएगी कुल उपयोगिता। हर सीमांत उपयोगिता को जोड़ के आपको कुल उपयोगिता मिल जाएगी। अब यहाँ पे एक और चीज़ गौर फरमाने की है कि होता क्या है कि आप जैसे जैसे किसी एक गुड का, यानी मान लीजिए एक्स गुड है, आप उसकी जैसे जैसे चीज़ें उपभोग करते जाएँगे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऐड कर करके, तो आपका जो यूटिलिटी है, यानी कि उपयोगिता मिल रही है आपको उस चीज़ से, वो गिरती चली जाएगी। यानी कि मान लीजिए आपने केले खाए, पहले केले से आपको जितनी उपयोगिता मिली है, दूसरे से आपको उससे कम मिलेगी, फिर तीसरे से और कम, चौथे से और कम। तो ये क्या होता है कि एक लेवल तक आप खुद सोचिए, अगर आप स्टार्टिंग में भूखे हैं, आपको बहुत तेज से भूख लग रही है, तो आप जिस चीज़ को उस वक्त खाएँगे आपको उससे बहुत ज़्यादा संतोष और उपयोगिता मिलेगी। परंतु फिर आपका थोड़ा सा पेट भर गया, फिर आप वही चीज़ खाएँगे तो आपका धीरे धीरे जो है तो आपका जो संतोष है वो कम होता जाएगा। जो आपको उससे संतोष मिल रहा है, खुशी मिल रही है उसे खाकर, वो कम होती जाएगी। होता क्या है कि आपको उसको और पाने की इच्छा कम होती जाएगी। यानी कि अगर आपको स्टार्टिंग में भूख लगी है तो आप चाहेंगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएँ। फिर जैसे जैसे आपका पेट भरेगा, आपको जो, आप जो खाते जाएँगे उससे जो आपको खुशी या संतोष मिल रहा होगा वो कम होता जाएगा।
अब ये जो सीमांत उपयोगिता होती है, उससे जो है कुल उपयोगिता पे भी फ़र्क पड़ता है। अब कैसे? अभी अभी हमने समझा कि जो कुल उपयोगिता होती है वो सीमांत उपयोगिता के सम का हिस्सा होती है। यानी कि जब आप सीमांत उपयोगिता को जोड़ते जाते हैं तब आपको कुल उपयोगिता मिलती है। तो जैसे जैसे आपका सीमांत उपयोगिता कम होता जा रहा है, घटता जा रहा है, तो जो कुल उपयोगिता है उसमें वृद्धि तो होगी परंतु घटते दर से होगी। अब उसके लिए मैं एक उदाहरण देती हूँ। मान लीजिए कि आपने चार केले खाए, पहले से आपको मिली दस की यूटिलिटी, दस यूनिट की, ठीक है? दूसरे से आपको मिली नौ की, तीसरे से आपको मिली आठ की और चौथे से आपको मिली सात की। अब हुआ क्या, यूटिलिटी घटती गई, जो उपयोगिता है वो कम होती जा रही है। अब आप इसका टोटल यूटिलिटी निकालिए कि जो आपको कुल उपयोगिता है वो कितनी मिल रही है। तो पहले दस था, फिर नौ था, फिर आठ था, फिर सात था। अब इसको जोड़ेंगे तो पहले आएगी दस, फिर दस में नौ जोड़ा तो आ गया आपके पास उन्नीस। फिर आप उन्नीस में आठ जोड़ेंगे तो आएगा सत्ताईस और फिर सत्ताईस में सात जोड़ेंगे तो कुल उपयोगिता हो जाएगी चौतीस। अब ये देखिए कि कुल उपयोगिता जो है वो बढ़ रही है, दस से उन्नीस, उन्नीस से सत्ताईस, सत्ताईस से चौतीस। पर एक यहाँ पे फ़र्क देखिए, पहले दस से उन्नीस हुई तो दस से जो उन्नीस में बढ़ोतरी हुई नौ की हुई, फिर उन्नीस से सत्ताईस में सिर्फ़ आठ की बढ़ोतरी हुई और सत्ताईस से चौतीस में सिर्फ़ सात की। यानी कि कुल उपयोगिता बढ़ तो रही है पर घटते दर से, यानी कि जिस दर पे वो बढ़ रही है वो घटता जा रहा है। उसके बाद हम हम ये समझते हैं कि जैसे जैसे वस्तु की उपभोग मात्रा बढ़ती है वैसे वैसे उसकी उपयोगिता जो है वो गिरती जाती है। तो यहाँ पे जो नियम काम करता है उसे हम कहते हैं ह्रासमान उपयोगिता नियम। अंग्रेज़ी में इसे बोलते हैं law of diminishing marginal utility, यानी कि गिरते हुए सीमांत उपयोगिता का लॉ का नियम। तो होता क्या है कि जैसे जैसे अभी हमने पढ़ा कि जैसे जैसे आप बढ़ाते जाएँगे मात्रा तो आपका जो आ, संतोष है, जो उपयोगिता है वो कम होता जाएगा। इसीलिए यहाँ पे डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी ह्रासमान उपयोगिता नियम काम करता है। अब यहाँ पे हम एक और रिलेशन जो मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी है उसमें समझते हैं। तो होता क्या है कि जैसे हमने पढ़ा कि जैसे जैसे सीमांत उपयोगिता गिरती जाती है तो जो टोटल यूटिलिटी यूटिलिटी होती है, कुल उपयोगिता वो भी बढ़ती तो है पर घटते दर से। तो वो हो गया एक रिलेशन। दूसरा ये होता है कि जैसे जैसे सीमांत उपयोगिता घटती जा रही है तो वो ऐसे पॉइंट पे पहुँचती है जहाँ पे उसका जो वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाता है। यानी कि जब आप कुछ लेते, एक ही गुड को लेते हैं, उसका उपयोग करते हैं तो आपको उससे जो संतोष या यूटिलिटी है वो ज़ीरो मिलती है। तो उस पॉइंट पे क्या होगा कि जो पिछले यूनिट तक आपने जो चीज़ें यूज़ की थी, जितने नंबर तक यूज़ की थी, उसके बाद आपने एक और एक्स्ट्रा किया तो उससे आपको ज़ीरो यूटिलिटी मिली। तो जो टोटल यूटिलिटी थी, कुल उपयोगिता थी, वो चेंज नहीं होगी। जितना आपको पाँच केले खाने पे उपयोगिता मिली, छठा केला खाने पे कुछ भी नहीं हुआ, यानी कि ज़ीरो यूटिलिटी मिली तो पाँच केले खाने पे जो आपको उपयोगिता मिल रही है, उतनी ही आपको छह केले खाने पर भी मिल रही है। तो ये हो गया दूसरा रिलेशन। अब तीसरा क्या होता है कि जब मार्जिनल यूटिलिटी जो है ज़ीरो से नेगेटिव की ओर जाने लगती है, यानी कि ज़ीरो से भी नीचे जाने लगती है। जब आप एक्स्ट्रा और लेते हैं उस चीज़ को तो आपको जो उपयोगिता है वो नेगेटिव में मिलने लगती है, आपको नुकसान होने लगता है। तो उस हालात में क्या होगा कि जो कुल उपयोगिता है वो भी गिरने लग जाएगी। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि जो मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी है एक ही पॉइंट से शुरू होती है, मार्जिनल यूटिलिटी गिरती जाती है और टोटल यूटिलिटी बढ़ती है घटते दर से। फिर जहाँ पे मार्जिनल यूटिलिटी ज़ीरो हो जाती है, वहाँ पे टोटल यूटिलिटी कांस्टेंट कांस्टेंट यानी कि स्थिर हो जाती है कि एक ही नंबर पे रहती है। फिर जैसे ही नेगेटिव आता है मार्जिनल यूटिलिटी में, टोटल यूटिलिटी जो है वो गिरने लग जाती है। तो ये जो होता है कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता के बीच में एक रिलेशन और संबंध होता है। अब हम एक और चीज़ समझेंगे जिससे कि हम मार्केट को और बेहतर तरीके से समझेंगे और समझ पाएँगे कि जो upbhokta होता है वो मार्केट में कैसे एक्ट करता है। तो जो डिमांड कर्व होता है, आप सभी जानते होंगे कि डिमांड कर्व कैसा दिखता है, ग्राफ उसका कैसा होता है। एक साइड कीमत होती है, दूसरी साइड मात्रा होती है। तो हमने पढ़ा था कि जो उसका ग्राफ होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग यानी नीचे की ओर गिरता है।
तो उसके कई कारण होते हैं कि जैसे जैसे कीमत घटती है वैसे वैसे मांग बढ़ती है और जैसे जैसे कीमत बढ़ती है, मांग कम होती है, इसे हम मांग का नियम कहते हैं। और जो मांग होती है, वो सिर्फ़ उस वस्तु के कीमत पे नहीं, बल्कि और भी दूसरे वस्तु की कीमतों पे निर्भर करती है, और भी कई चीज़ों पे निर्भर करती है। परंतु जब हम ग्राफ बनाते हैं तो हम उन सभी चीज़ों को स्थिर मानते हैं। सिर्फ़ ये मानते हैं कि जो वस्तु है, उसकी जो मांग है, वो उसकी कीमत पर निर्भर कर रही है। तो अब हम यहाँ पे ये समझेंगे कि ये जो हमने अभी पढ़ा था कि ह्रासमान उपयोगिता नियम law of diminishing marginal utility है, उससे हम ग्राफ को कैसे समझ सकते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है, नीचे की ओर ढल, ढलवा मांग वक्र की स्पष्टीकरण ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के विचार पर आधारित है। यानी कि law of diminishing marginal utility जो होती है, उसका नियम क्या कहता है कि जैसे जैसे आप एक एक्स्ट्रा यूनिट खरीदेंगे तो आपका जो उपयोगिता है वो कम होती जाएगी और साथ में डिमांड भी कम होता जाएगा। यानी कि हर अगली इकाई के लिए उत, आप उतना देने को इच्छुक नहीं होंगे जितना आप पिछले के लिए थे। यानी कि मान लीजिए मैं सोच रही थी कि हाँ अभी मुझे केले खरीदने हैं तो मैं चालीस रुपए दे दूँगी हर केले के लिए। परंतु जैसे जैसे मेरा जो है आ, मेरी जो उपयोगिता है वो संतुष्ट होती जाएगी वैसे वैसे मैं चाहूँगी कि जो एक्स्ट्रा मैं खरीद रही हूँ चार किलो के बाद उसके लिए मैं कम से कम दाम पे करूँ। इसीलिए जब चीज़ों की जो प्राइस है वो कम होगी, केले की प्राइस कम होगी, तब ही जाके मैं उस केले को खरीदूँगी। यानी कि अगर मैं पहले चालीस देने को रेडी थी तो अब मैं कहूँगी कि नहीं, अब मुझे चालीस रुपए में केले नहीं चाहिए, मैं नहीं देना चाहती क्योंकि मेरी जो उपयोगिता है, मेरी जो इच्छा है वो पूरी हो चुकी है। तो मैं कहूँगी कि हाँ अगर बीस रुपए में आप दोगे तो मैं खरीद लूँगी। तो होता क्या है, जब आप मार्केट में जाते हैं तो आप कीमत और अपनी यूटिलिटी यानी उपयोगिता को ऐसे कंपेयर करके देखते हैं प्राइस को और उपयोगिता को, और फिर आप सोचते हैं कि हाँ ये आपको उतना फ़ायदा दे रहा है कि नहीं। और इसी कारण से जो मांग वक्र होता है, उसका जो ग्राफ होता है, डिमांड कर्व होता है, वो डाउनवर्ड स्लोपिंग यानी नीचे की ओर गिरता जाता है। अब जब भी ग्राफ देखेंगे डिमांड कर्व का, वो नीचे की ओर जाता है, क्योंकि नीचे की ओर जो प्राइस है वो कम होता जाता है और मांग बढ़ती जाती है और ऊपर की ओर प्राइस बढ़ता है और डिमांड कम होती है।
तो अभी जो हमने पढ़ा वो था गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण, यानी कि ऐसा विश्लेषण जहाँ पे आप उपयोगिता को नंबर देकर जो चीज़ों की उपयोगिता है उसको समझ सकते हो और कंज्यूमर का बिहेवियर यानी upbhokta के जो व्यवहार है उसके तरीके को समझ सकते हो। तो हमने क्या क्या समझा? पहले तो हमने समझा उपयोगिता क्या होती है कि हमें जिस चीज़ से संतोष मिल रहा है वो कितनी होती है। उसके बाद उसे हम गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण के द्वारा नंबर से काउंट कर सकते हैं। फिर हमने समझा कि जो जो नंबर में हम देखते हैं, उस नंबर को भी हम दो तरीके से देखते हैं। एक होता है कि सीमांत उपयोगिता, एक होता है कुल उपयोगिता, मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी। तो आप क्या कहते हैं, टोटल यूटिलिटी में सभी यूनिट्स के यूटिलिटी को जोड़ लेते हैं और मार्जिनल क्या होता है कि हर यूनिट से आपको कितनी उपयोगिता मिली है। फिर हमने समझा कि जो डिमांड कर्व है वो law of diminishing marginal utility से कैसे जुड़ा है। Law of diminishing marginal utility क्या कहता है कि जैसे जैसे आप एक और यूनिट बढ़ाते जाएँगे, एक और मात्रा बढ़ाते जाएँगे किसी भी वस्तु की, तो उसका जो उपयोगिता है वो कम होता जाएगा क्योंकि आपका संतोष जो है वो पूरा होता जा रहा है। अब हम दूसरे विश्लेषण को समझेंगे। तो दूसरा विश्लेषण है क्रमवाचक उपयोगिता विश्लेषण। इसको अंग्रेज़ी में क्या बोलते हैं? ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस। अब ये जो है गण गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण से कैसे अलग है समझते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि जो पुराना वाला विश्लेषण था उसमें हमने क्या बोला था कि जब हम किसी वस्तु से मिलने वाली उपयोगिता को दिखाना चाहते हैं तो हम नंबर दे देते हैं, परंतु यहाँ पे बोला गया है कि हम नंबर ना देके कंपेयर करते हैं। और ये भी बोला गया है कि ऐसा भी होता है कि जो असली ज़िंदगी में आप जब जाएँगे तो आप नंबर नहीं दे सकते कि आपको एक केला खाने से कितना संतोष मिला, कितनी उपयोगिता मिली। आप कभी ऐसा बोल नहीं पाते क्योंकि आपके संतोष को आप कैसे मेजर करेंगे, उसका कोई तरीका नहीं है। इसीलिए हम क्या करते हैं, ये जो दूसरा तरीका है ये ज्यादा प्रैक्टिकल है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम दो वस्तु लेते हैं और फिर हम क्रम दे पाते हैं कि कौन सा जो है ज्यादा उपयोगिता आपको दे रहा है, यानी कि आपको एक केला या एक सेब में से कौन आपको, कौन सा आपको ज्यादा उपयोगिता देगा, ये आप कंपेयर कर सकते हैं, क्रम में लगा सकते हैं अपने हिसाब से। ये तो आपको पता होगा कि किससे आपको ज्यादा संतोष या खुशी मिलेगी, तो उस हिसाब से हम उपयोगिता को नए तरीके से देख सकते हैं, यूटिलिटी को नए तरीके से नाप सकते हैं, और वो है क्रम करके, कंपैरिजन करके।
तो इससे पहले कि हम इसको और डीप में समझे, पहले हम समझ लेते हैं बंडल सेट क्या होते हैं। तो बंडल सेट वो सभी वस्तु होती हैं जो एक upbhokta ले रहा है। अब दो बंडल सेट में क्या डिफरेंस होता है कि एक बंडल सेट में किसी जितनी भी वस्तुएँ हैं उनकी क्वांटिटी लिखी होती है कि इतना कंज्यूम कर रहा है एक व्यक्ति, और दूसरा बंडल सेट उस वाले से अलग इसलिए होता है क्योंकि उसमें दूसरी क्वांटिटी लिखी होती है, यानी कि दूसरे नंबर्स लिखे होते हैं। तो ये होता है बंडल सेट। और होता क्या है कि मान लीजिए एक बंडल सेट है, हम सरलता के लिए मान लेते हैं एक बंडल सेट में दो ही गुड्स हैं, गुड एक्स और गुड वाई, और दूसरा बंडल सेट में भी दो ही गुड्स हैं, गुड एक्स एंड वाई। बस दोनों में ये फर्क है कि एक में आ, किसी की मात्रा कुछ है और दूसरे में कुछ और है। फिर हम क्या करते हैं, हम ना एक ग्राफ बनाते हैं। एक ग्राफ बनता है जिसमें हम upbhokta की उपयोगिता को बंडल सेट के द्वारा दिखाते हैं कि अलग अलग बिंदु दिखाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट बंडल सेट के, और फिर उन सभी सेटों को जोड़ा जाता है, उन सभी बिंदुओं को जोड़ा जाता है जो ऐसे बंडल सेट को दिखा रहे हैं जिससे कि उपयोगिता बराबर की मिल रही हो। और वो जो फिर चित्र बनता है वक्र यानी ग्राफ बनता है, उस ग्राफ को बोलते हैं अंधिमान वक्र। अंधिमान वक्र क्या होता है? इनडिफरेंस कर्व। लिख लीजिए इनडिफरेंस कर्व, और हिंदी में अंधिमान वक्र। तो एक अंधिमान वक्र उन सभी बिंदुओं का प्रतिनिधित्व करने वाले बंडलों को जिनको upbhokta तटस्थ समझता है और उन्हीं को जोड़ता है, यानी कि उन सभी बिंदुओं को जोड़ता है जो एक बराबर की उपयोगिता दिखा रहे हों। और फिर उससे एक कर्व निकल के आता है जिसे हम कहते हैं इंडिफरेंस कर्व या अंधिमान वक्र। अब ये जो कर्व होता है इसको भी थोड़ा सा और समझते हैं। ये जो अंधिमान वक्र होता है उस पर अगर डिफरेंट डिफरेंट बंडल सेट आप दिखा रहे हैं कि एक पॉइंट पे मान लीजिए गुड एक्स इतना है, गुड वाई इतना है, दूसरे पे गुड एक्स इतना है, गुड वाई उतना है, तो होगा क्या, आप कह तो रहे हैं कि ए पॉइंट पे और बी पॉइंट पे दोनों पे बराबर का संतोष है, तो ये कैसे कि अगर एक पे क्वांटिटी अलग है दूसरे पे क्वांटिटी अलग है तो दोनों पे संतोष बराबर कैसे हो सकता है? तो इसका एक ये होता है कि मान लीजिए गुड एक्स पहले ज्यादा था और दूसरे पॉइंट पे गुड एक्स कम है, यानी कि गुड एक्स कम करके दूसरे पॉइंट पे क्या हुआ है, गुड वाई का क्वांटिटी बढ़ा है। मतलब बराबर संतोष रख, संतोष रखने के लिए आप एक गुड की क्वांटिटी को छोड़ देते हैं और दूसरे गुड की क्वांटिटी को बढ़ा देते हैं। मान लीजिए कि आपको बोला गया केला और सेब आपके पास दो गुड्स हैं, ठीक है? और एक पॉइंट पे चार केले और तीन सेब आपको मिल रहे हैं। तो वहाँ पे जितनी आपको संतुष्टि मिल रही है, आप कह रहे हैं आप दूसरे पॉइंट पे जाएँ, वहाँ पे भी आपको बराबर की संतुष्टि मिले, परंतु आपका जो क्वांटिटी है वो बदल जाए, ताकि वो संतुष्टि बराबर रहे तो आप कैसे करेंगे? अगर आप मान लीजिए दूसरे पॉइंट पे जा रहे हैं और केले की क्वांटिटी कम कर रहे हैं, चार से आपने तीन कर दी, परंतु आपको संतोष ज़्यादा रखना है तो आप क्या करेंगे, सेब को तीन से पाँच कर देंगे। यानी कि बराबर की संतुष्टि के लिए आप क्वांटिटी में एक का कम करेंगे तो दूसरा का बढ़ा देंगे। और इसको, ये जो दर होता है जिससे आप एक को कम करते हैं, दूसरे को बढ़ाते हैं, उसे कहते हैं MRS marginal rate of substitution यानी सीमांत प्रतिस्थापन। सीमांत प्रतिस्थापन एमआरएस जो होता है, वह दर है जिस पर upbhokta एक गुड के स्थान पर दूसरे को प्रतिस्थापित करता है, यानी कि एक को छोड़ के दूसरे को लाता है, ताकि उसकी उपयोगिता समान रहे। और इसका फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला ये होता है एम आर एस इक्वल्स टू कितना एक गुड में चेंज आया डिवाइड बाय दूसरे गुड में जितना चेंज आया। Delta Y by delta X delta Y यानी कि कितना चेंज आया वाई की क्वांटिटी में डिवाइडेड बाय कितना चेंज आया एक्स की क्वांटिटी तो इस ऑडियो लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं। दूसरे ऑडियो लेक्चर में ये जो मार्जिनल रेट ऑफ़ सब्स्टिट्यूशन है, इसी कॉन्सेप्ट को आगे ले जाएँगे और जो बाकी की इंडिफरेंस कर्व और इंडिफरेंस मैप की जो विशेषताएँ हैं वो समझेंगे। तो धन्यवाद इस ऑडियो लेक्चर को सुनने के लिए। इसी ऑडियो लेक्चर का दूसरा पार्ट ज़रूर सुने।
सुनो।